Assalamualikum viewers, welcome to my channel easy food. आज हम बनाएंगे bakre ki munddi ka soup। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से धोकर जो है वो वॉश कर सूखने के लिए रख दिया था। और यहाँ पर हम मसाला बना लेंगे जिसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची, हरा धनिया और टमाटर का पेस्ट मैंने बना कर रखा है। और यहाँ पर देखिए हम कुकर में तेल गरम करने के लिए रख दिए हैं। और यहाँ पर आप अपनी पसंद के जो भी खड़े मसाले डालना चाहो आप उसका बघार दे सकते हो। यहाँ पर मैंने लौंग, तेज़ पत्ता, दालचीनी और हरी इलायची डाला है। इसके बाद मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज को बिल्कुल बारीक काट लिया है और हमें बिल्कुल फ्रेश जो है वो कड़ी पत्ता ऐड करना है। और यहाँ पर देखिए प्याज जो हमारी ब्राउन हो गई है, तो हमें बिल्कुल ब्राउन करना है प्याज को ताकि मसाला जो हमारा अच्छे से बने। तो प्याज को ब्राउन होने के बाद यहाँ पर जो हमने पेस्ट तैयार कर कर रखा था मसाले का, वो हम ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से हम भूनेंगे। गैस यहाँ पर हम अपनी मीडियम कर देंगे ताकि अच्छे से मसाला जो है हमारा भून जाए। और यहाँ पर मैंने जार में थोड़ा पानी घुमाकर वो भी यहाँ पर ऐड कर दी हूँ ताकि मसाला भी हमारा जले ना और अच्छे से पके और जार में जो मसाला लगा हुआ है वो भी हमारा यूज़ हो जाए। तो यहाँ पर हम मैंने एक मिनट तक तकरीबन मसाले को बिल्कुल स्लो गैस पर भुना है। इसके बाद हम इस यहाँ पर ऐड करेंगे पाव चमचा हल्दी पाउडर और पाव चमचा गरम मसाला पाउडर और इसको भी हम अच्छे से भूनेंगे। देखिए अच्छे से हमारा भुन चुका है मसाला। तो अब हम टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक ऐड करेंगे और मसाले को तकरीबन हमें चार से पाँच मिनट तक बिल्कुल स्लो गैस पर भूनने भूनेंगे। देखिए यहाँ पर तेल जो है बिल्कुल अलग हो गया है मसाले से। तो अब यहाँ पर हमने जो मुंडी को जो धोकर रखा हुआ था पानी सूखने के लिए, अब उसमें हम वो ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से देखिए मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसको तकरीबन हमें दो से तीन मिनट तक इसको इसको भुनना है ताकि जो मसाले वो अच्छे से इसमें चिपक जाए। बहुत ही सिंपल और बहुत आसान तरीके से ये बनता है, लेकिन बहुत टेस्टी बनता है ये सूप। ये देखिए अच्छे से भुन गया है, तेल जो हमारा अलग दिखने लगा है। तो यहाँ पर अब हम पानी ऐड कर देंगे। यहाँ पर एक मुंडी थी और मैंने यहाँ पर दो गिलास पानी ऐड किया था। अगर आपको ज़्यादा शोरबा चाहिए तो आप और भी पानी ज़्यादा ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने दो गिलास पानी ऐड कर दिया है और अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे और इसके बाद इसको जो है वो उबलने देंगे पानी को। तो ये देखिए यहाँ पर उबलने लगा है। तो अब हम ढकना लगा देंगे और इसको प्रेशर बनने देंगे।
जब कुकर में प्रेशर अच्छे से बन जाएगा, उसके बाद हम गैस को जो है वो मीडियम से स्लो पे कर कर हमें इसे तकरीबन आधे घंटा जो है वो पकने देना है। तो ये देखिए आधे घंटे के बाद यहाँ पर मैंने चेक किया तो बिल्कुल अच्छे से ये गोश्त भी जो हमारा अच्छे से गल गया था। और ये देखिए बहुत ही बेहतरीन सा सूप जो है बनकर तैयार हो गया। इस तरह से आप बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगा, कोई स्मेल भी नहीं होती है और बहुत ही टेस्टी सा बनता है। ये देखिए गोश्त बिल्कुल अच्छे से गल गया है। मैं यहाँ पर दूसरा भी आपको चेक करके बताती हूँ। ये देखिए बहुत ही गर्म है, लेकिन बिल्कुल अच्छे से जो है ये गल गया है गोश्त। बहुत टेस्टी बनता है। इस तरह से आप सूप ज़रूर बनाइए। छोटे बच्चों के लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद है और न्यूली मॉम के लिए तो ये बहुत ही हेल्दी होता है। इस तरह से आप बना कर देंगे तो बिल्कुल इसमें स्मेल भी नहीं आती और बिल्कुल समझ में भी नहीं आता है कि ये मुंडी का वो है। तो इस तरह से बनाइए। अगली रेसिपी के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।
All I want, me and you, baby. Been so long.